नमस्कार दोस्तों, Mandeep की पंजाबी रसोई में आपका बहुत स्वागत है। आज हम घर बनाएंगे कटोरी टमाटर katori chaat. चाट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए है चार टमाटर, एक कटोरी बेसन की, थोड़ा सा गुड़, इमली जो मैंने थोड़ी सी इमली ली है जिसको मैंने पानी में भिगो कर रख दिया है। यहाँ पर मैंने लिए है मलाई सेवियां, थोड़ी सी आपको मलाई सेवियां लेनी है, अजवाइन, एक प्याज, बड़ा प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया, एक अनार, मैंने यहाँ गिरधारी अनार का प्रयोग किया बीच में, और थोड़े से चिड़बड़े। एक डोंगा लिया है, इसमें मैं डाल दूंगी बेसन। बेसन को आपको गाढ़ा पेस्ट बनाना है, और अजवाइन, थोड़ा सा नमक, नमक आपको ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा नमक डालना है। इसे मिक्स करके आप इसका एक गाढ़ा पेस्ट बना लें। देखिए ऐसे आपको गाढ़ा पेस्ट बना लेना है इसका, जो अच्छे से टमाटर के ऊपर अच्छे से लग जाए। देखिए पेस्ट बिल्कुल तैयार है। देखिए मैंने कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ाकर तेल तो उसमें डाल दिया है। तेल जो अच्छे से गर्म हो चुका है। टमाटर के ऊपर एक अच्छे से बेसन लगा लेंगे। देखिए आपको ऐसे लगाना है, ऐसे आपको डालते रहना है टमाटर को। आपको ऐसे ही सभी टमाटरों के ऊपर बेसन लगाकर तेल में छोड़ देने हैं। ये मैंने सभी टमाटरों को ऐसे कर लिया है। तो हल्के हल्के इसको इनको हिला देना है, पलट देना मतलब ऐसे। देखिए जो बेसन ऊपर से पकना शुरू हो गया। देखिए गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गए हैं। हम इनको हल्के हल्के ऐसे ही रखना है, एक एक करके हम तेल में से निकाल लेंगे इनको। देखिए अच्छे से पक चुके हैं।
अच्छे से बन गए हैं, इसे निकाल लेना आपको। तेल में से सभी को निकाल लेना है जो टमाटर आपने बेसन लगाकर तेल के बीच में छोड़े हैं। गैस को बंद कर देंगे क्योंकि आपको इनको ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं होने देना, हल्का हल्का बस पकाना है। दस मिनट आपको ऐसे ही रहने दें कि ये जो ठंडे हो जाएं। जितनी देर ये ठंडे होते हैं उतनी देर हम चटनी तैयार करते हैं इनकी। जो इमली भिगो कर रखी थी उसका पानी मैंने निचोड़ के अच्छे से निकाल लिया है। और गुड़ जो चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है। एक फ्राई पैन मैंने गैस पर चढ़ा दिया है, उसमें मैं डाल दूंगी थोड़ा सा देसी घी चटनी बनाने के लिए, और साथ में डाल दूंगी यहाँ पर गुड़। आपको यहाँ पर घी में चटनी बनानी है क्योंकि चटनी का जो स्वाद है एक अनोखा ही आएगा चाट में। और इसके साथ ही हमें डाल देना है इमली का पानी। देखिए पानी जो मैंने इमली का डाल दिया, इसमें मैं डाल दूंगी हल्का सा नमक। हल्का सा नमक डालना है आपको, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम गरम मसाला टेस्ट देने के लिए। और अच्छे से इसे हिलाएंगे कि गुड़ जो अच्छे से मेल्ट हो जाए इसमें। देखिए अच्छे से घुल गया है गुड़। और चटनी को हल्का सा गाढ़ा कर लेना है आपको। ये चटनी आप घर पर भी बना के रख सकते हैं, ये महीना भर चटनी फ्रिज में रखने से चल सकती है। और जब कभी समोसे खाएं या चाट बनाएं घर पर तो आप उसे यूज कर सकते हैं। ये चटनी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और इससे गला भी खराब नहीं होता बिल्कुल भी। देखिए चटनी अभी थोड़ी सी पतली है, हमें थोड़ा सा और गाढ़ा करना है इसे। देखिए चटनी बनकर तैयार है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। थोड़ा सा चटनी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर जो मैंने टमाटरों को बेसन लगाकर तल लिया था उसे मैं बीच में से काट लूंगी। देखिए आराम से काटे जा रहे हैं। देखिए ऐसे ही आपको सभी को काट लेना है क्योंकि ये टमाटर katori chaat है, ये बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट बनती है। आप घर पर जब भी बनाएंगे आपके बच्चे बार बार कहेंगे कि मम्मा वो बनाकर खिलाओ। देखिए सभी को सभी में से टमाटर निकाल लेना है आपको। सी जो कटोरी है पूरी के पूरी आपकी बाहर आ जाएगी बेसन की जो आपने बनाई है ऐसे।
ये सभी को ऐसे आपको निकाल लेना है। देखिए कैसे कटोरी बनी हुई है, ठीक है। और इसे आपको ऐसे रखना है अभी। और जो टमाटर है इनको अच्छे से मैश कर लेना है आपको, ऐसे आपको मैश कर लेना है टमाटर को अच्छे से, सभी को मैश कर लेना है। जो इनका ये पानी है वो आपको निकाल लेना है एक कटोरी में। आप जब भी कोई दाल सब्जी बनाएं उसमें आप यूज कर सकते हैं उस पानी को। देखिए मैंने मैश कर लिए हैं। ये जो टमाटर मैश किए थे उसमें से मैंने पानी निकाल लिया, उसमें डाल दूंगी मैं प्याज, चिड़वड़े, सेवियां, अनार के दाने। अनार के दाने मैं थोड़े से रख लूंगी, हरा धनिया थोड़ा सा। और आपको इसे इसमें डाल देना है आधा चम्मच सफेद नमक, एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च और साथ में इसमें डाल देना थोड़ा सा काला नमक। और मैं मिक्स करूंगी पुदीना मसाला। मैंने यहाँ पर लिया है, चाट मसाला नहीं लिया है। इस चटनी में पुदीना मसाला अगर आप मिक्स करेंगे तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगेगा। इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए आपको टमाटर के साथ ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये नई रेसिपी है। अच्छे से आपको नमक मिर्च जो है अच्छे से मिक्स कर लेना आपको, कि अच्छे से मिक्स अच्छे से मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया। अब मैंने यहाँ पर जो बेसन की कटोरी बनाकर रखी है उसमें मैं उसे भर दूंगी। अच्छे से आपको भर देना है इसे, वो ऐसे ही आपको भर देना है। और मैंने यहाँ पर सर्विंग ट्रे ली है, उसमें मैं आपको सर्व करूंगी ऐसे। ये मैंने यहाँ सर्व सर्विंग ट्रे में और एक मैंने छोटी प्लेट में यहाँ पर जो मैंने टमाटर katori chaat बनाई है कि आपको ऐसे चटनी डाल देनी है ऊपर। चटनी से आपको इतना ये टेस्टी लगेगी ना, आप दोबारा दोबारा इसे बनाकर आप घर में खाएंगे। जब आपका चाट बनाने का मन हो तो आप ऐसे जरूर चाट बनाएं।
इसमें डाल देंगे हम थोड़े से अनार के दाने ऊपर, और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से। देखिए कितनी अच्छी लग रही है चाट हमारी। देखिए मैंने यहाँ पर बिल्कुल रेडी कर दी है अपनी चाट। देखिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को मेरे ज़्यादा से ज़्यादा। आपको फिर मिलेंगे हम अपनी नई रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you.